गुड इवनिंग सभी दर्शकों का सक्सेस ग्रुप में बहुत बहुत स्वागत है। केंद्र सरकार द्वारा unlock 5 की guidelines जारी करने के बाद दिल्ली सरकार ने भी unlock 5 की guidelines जारी कर दी हैं, लेकिन दिल्ली सरकार के द्वारा जो guidelines जारी की गई हैं वो केंद्र सरकार की guidelines से कई मामलों में बिल्कुल अलग हैं। बहुत बड़ा सवाल है, दिल्ली में क्या स्कूल खुलेंगे, क्या होगा साप्ताहिक बाजारों का, cinema hall, होटल, रेस्टोरेंट आदि के लिए क्या guidelines हैं, आखिर किस तरह से अलग है दिल्ली सरकार की guidelines अदर स्टेट की guidelines से। तो आज के इस VIDEO में हम इन्हीं सब बातों को विस्तार से डिस्कस करेंगे और जानेंगे कि दिल्ली सरकार के द्वारा unlock 5 की क्या guidelines जारी की गई हैं। VIDEO अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा इसे शेयर भी कर दीजिएगा ताकि सभी को unlock 5 की guidelines दिल्ली में क्या है इसके बारे में जानकारी मिल जाए और उन्हें किसी तरह की कोई दिक्कत ना हो। तो चलिए VIDEO शुरू करते हैं। दिल्ली सरकार ने unlock 5 में राजधानी में सभी गतिविधियों पर 31 अक्टूबर तक यथास्थिति बनाए रखने का निर्णय किया है। इसका मतलब यह है कि 30 सितंबर तक जो guidelines जारी थीं unlock 4 की, वही जारी रहेंगे unlock 5 में भी, एज it is, उसमें कोई परिवर्तन नहीं होगा। दिल्ली आपदा प्रबंधन प्राधिकरण द्वारा बुधवार रात में जारी एक आदेश में मुख्य सचिव विजय देव ने कहा कि हर नगर निगम जोन में दो साप्ताहिक बाजारों को अनुमति दी जाएगी। हर नगर निगम जोन में दो साप्ताहिक बाजारों को अनुमति दी जाएगी। आदेश में कहा गया है कि दिल्ली में सभी सामाजिक, शैक्षणिक, मनोरंजन, सांस्कृतिक, धार्मिक, राजनीतिक कार्यक्रम और इसके साथ अधिक लोगों वाले अन्य कार्यक्रम एवं सभाएं निषिद्ध रहेंगी। यानी जिसमें मास गैदरिंग हो, ज़्यादा संख्या में लोग आएं, चाहे वो शैक्षणिक कार्यक्रम हो, चाहे सामाजिक कार्यक्रम हो, चाहे कोई धार्मिक कार्यक्रम हो, चाहे वो मनोरंजन का कार्य संबंधी कार्यक्रम हो या राजनीतिक कार्यक्रम हो, जिसमें अधिक लोग इकट्ठा होने की संभावना है, ऐसे सभी कार्यक्रमों को और सभी मीटिंग्स को निषिद्ध कर दिया है, बंद बिल्कुल नहीं होंगी, पूरी तरह से रोक है। और इसमें यह भी कहा गया है कि विवाह संबंधी कार्यक्रमों में अधिकतम 50 व्यक्ति और अंतिम संस्कार एवं उसके बाद के संस्कारों में अधिकतम 20 व्यक्तियों की इजाज़त होगी। जो स्थिति पहले थी विवाह संबंधी कार्यक्रम में 50 व्यक्ति, अंतिम संस्कार में 20 व्यक्ति। बिल्कुल यही स्थिति जो है अक्टूबर में भी लागू रहेगी। 31 अक्टूबर तक विवाह कार्यक्रमों में 50 व्यक्ति से ज़्यादा शामिल नहीं होंगे और अंतिम संस्कार में 20 व्यक्तियों से ज़्यादा शामिल नहीं होंगे। आपको बता दें कि केंद्रीय गृह मंत्रालय ने कंटेनमेंट जोन के बाहर और गतिविधियों को इजाज़त देने के लिए नए दिशा निर्देश जारी किए थे। सेंट्रल गवर्नमेंट ने, सेंट्रल होम मिनिस्ट्री ने कंटेनमेंट जोन के बाहर 15 अक्टूबर से सिनेमाघर, थिएटर, मल्टीप्लेक्स को 25 50 प्रतिशत तक बैठने की क्षमता के साथ खोलने की इजाज़त दी है केंद्र सरकार ने। लेकिन और ऐसे ही राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों को 15 अक्टूबर के बाद स्कूलों और कोचिंग संस्थानों को चरणबद्ध तरीके से खोलने की कुछ शर्तें, शर्तों के साथ और 100 लोगों की सीमा से अधिक वाले सामाजिक, धार्मिक, राजनैतिक समारोहों की अनुमति देने का निर्णय करने का अधिकार दिया है। लेकिन दिल्ली में ये बिल्कुल टोटली बैन है। जहाँ पर अधिक लोग होंगे वहाँ पर किसी भी समारोह की इजाज़त नहीं दी जाएगी। अब आइए जान लेते हैं स्कूलों के बारे में, कोचिंग संस्थान के बारे में दिल्ली सरकार का क्या फैसला है। अब आप यहीं से समझ लीजिए कि दिल्ली सरकार की जो guidelines हैं किस तरह से अदर स्टेट्स और केंद्र की guidelines से अलग हैं। केंद्र सरकार के unlock 5 के तहत देश में 15 अक्टूबर से cinema hall खोलने के निर्देश के बावजूद दिल्ली में फ़िलहाल बंद रहेंगे। दिल्ली में अक्टूबर में cinema hall नहीं खुलेंगे। उपराज्यपाल अनिल बैजल ने दिल्ली में cinema hall और स्कूल को खोलने की अनुमति नहीं दी है। केंद्र सरकार ने 15 अक्टूबर से स्कूलों को खोलने की अनुमति दी है, लेकिन दिल्ली में स्कूल बंद रहेंगे। दिल्ली आपदा प्रबंधन प्राधिकरण ने हालांकि राजधानी में 31 अक्टूबर तक कई चीज़ों पर बैन पर यथास्थिति बनाई रखी है, इसलिए यहाँ पर स्कूल और cinema hall नहीं खुलेंगे। हालांकि दिल्ली में unlock 5 में कुछ नई छूटों का भी ऐलान किया गया है। राज्य के हर जोन में एक दिन लगने वाले वीकली मार्केट को अब दो दिन करने की बात कही गई है। जैसा अभी मैंने आपको बताया कि जो साप्ताहिक मार्केट एक दिन लगता था, अब वो वीकली मार्केट जो है दो दिन लगेगा।
दिल्ली आपदा प्रबंधन प्राधिकरण ने तीनों म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन, नई दिल्ली म्यूनिसिपल काउंसिल और दिल्ली कैंटोनमेंट बोर्ड को एक की जगह दो दिन वीकली मार्केट खोलने का फैसला किया गया है। आदेश में कहा गया है कि कंटेनमेंट जोन को छोड़कर सभी जगहों पर 31 अक्टूबर या अगले आदेश तक ये ट्रायल के आधार पर लागू होगा। मतलब सप्ताह में दो दिन साप्ताहिक बाजार खुलेंगे। ट्रायल के दौरान भारत सरकार, दिल्ली सरकार के जारी नियमों का सख्ती से पालन करना होगा। आदेश में सोशल, अकादमी, खेल, मनोरंजन, धार्मिक, सांस्कृतिक, राजनीतिक कार्यक्रम और भीड़ के इकट्ठा होने पर रोक जारी रहेगी। कोरोना के कारण ठप गतिविधियों को शुरू करने के लिए जारी guidelines में गृह मंत्रालय ने स्कूल, कॉलेज, कोचिंग संस्थान को भी खोलने की अनुमति दे दी है, लेकिन इस पर फैसला राज्यों पर छोड़ दिया है और दिल्ली सरकार ने फिलहाल स्कूल, कॉलेज, कोचिंग संस्थान, cinema hall खोलने की अनुमति नहीं दी है। उधर दिल्ली आपदा प्रबंधन प्राधिकरण ने फिलहाल दिल्ली में इन्हें खोलने पर सहमति नहीं जताई है। तो ये थी दिल्ली में unlock 5 के बारे में सभी जानकारी। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करके और ज़्यादा से ज़्यादा इसे शेयर ज़रूर कर दीजिएगा ताकि सभी को इसकी जानकारी मिल जाए। Okay, thank you.